देखिए दोस्तों, आज हम अपने टोमेटोज की harvesting कर रहे थे। देखिए दोस्तों, हमने इतने सा, अभी मैं लाइव था तो लाइव जो है बीच बीच में रुक जा रही थी, तो इस वजह से मैंने उसको बंद कर दिया। देखिए दोस्तों, हमने इतने टमाटर हार्वेस्ट कर लिए थे और ये देखिए दोस्तों, अभी भी इसमें बहुत सारे टमाटर लगे हैं। तो चलिए उनको निकाल के आपको दिखाता हूँ मैं कि कैसे देखिए लगे हैं। ये देखिए, और ये देखिए दोस्तों, बढ़िया पके पके से Tomatoes. और दोस्तों ये देसी टोमेटो है तो ये खट्टा भी होता है और रसीला भी होता है, तो इसको खाने का मज़ा ही अलग है दोस्तों। यहाँ पे देखिए दोस्तों, मेरे कलेंचो सारे दब गए हैं Tomatoes के में, तो कोई बात नहीं, हम निकालते हैं सारे टोमेटोज अभी जितने बचे हैं। और ये देखिए दोस्तों, साइज़ देखिए, अरे मैं ऐसे लेता हूँ, ये देखिए साइज़ देखिए इनका, ये देखिए, ये तो कुछ हरा हरा सा था, अभी एक दो दिन और चल जाता। चलिए अभी एक दो दिन बाद तोड़ेंगे, देख लेते हैं कुछ बहुत ज़्यादा वो नहीं पक गए। और दोस्तों इतने ज़्यादा घने हो गए हैं कि इनको ढूंढ पाना बहुत मुश्किल हो रहा है। टमाटो पक करके सड़ जाता है और हमारी नज़र में नहीं आ पाता। जैसे कि ये देखिए कितना नीचे लुका हुआ था। तो अगर दोस्तों बांस में बांध करके रखते हैं ना, तो बंदरों बंदरों को मज़ा हो जाता है। अगर नहीं करते हैं तो ढूंढने में दिक्कत पड़ती है। बहरहाल दोस्तों, Tomatoes का खड़ा होना और ना खड़ा होना ये अपन की फीडिंग पे डिपेंड करता है, आ, ना कि किसी और चीज़ पे। देखिए दोस्तों, इसी का सेम वैरायटी एक ये लगी हुई है, मैं आपको चलिए दिखाता हूँ। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये वैरायटी लगी हुई है और ये वैरायटी दोस्तों कहीं से भी देखिए आपको गिरी हुई नहीं दिख रही है। देखिए पूरे स्ट्रेट टॉल खड़े हुए हैं सारे प्लांट्स, ठीक है ना। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, ये सारे प्लांट्स देखिए, ये देखिए स्ट्रेट टॉल खड़े हुए हैं। इनका दोस्तों स्ट्रेट टॉल खड़े होने का जो रीज़न है वो इनकी फीडिंग है, ठीक है ना। हम क्या करते हैं कि अपने पौधों पर कभी भी कैल्शियम का यूज नहीं करते हैं।
कैल्शियम के कारण ही दोस्तों जो लोग माइक्रोन्यूट्रिएंट्स या सीवीड जो डालते हैं उसमें कैल्शियम की मात्रा भी होती है, इस वजह से लोग माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी देते हैं। तो कैल्शियम के लिए दोस्तों आप क्या कर सकते हो कि जैसे चूना होता है ना, तो जब दुकान में लोगों, जब दुकानदार के यहाँ पड़ा होता है तो वो क्या करते हैं कि आ, पानी में भींच गया तो वो किसी काम का नहीं रह जाता, तो कई बार वो पट्ठा टाइप सा बन जाता है तो वो लोग फेंक देते हैं। तो उनसे कांटेक्ट करिए। और जैसे गुड़ होता है, गुड़ जो है सड़ जाता है कई बार, तो उसको कांटेक्ट कीजिए, दुकानदारों से बात करिए और बोलिए कि आपके यहाँ अगर ऐसी चीज़ें होती हैं तो आप वो चीज़ हमको दे दीजिए। वो उनका वेस्ट होता है, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। आप उसका जो है अपने जब भी आप पहले लगाने से पहले उसको एक बार अच्छी तरीके से डाल दीजिए और डालने के बाद दोस्तों फिर उसमें पानी भर दीजिए और फिर उसकी गुड़ाई कीजिए और फिर लगा करके फिर अच्छे से पानी दीजिए अपने पौधों पर, तो कभी भी ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी आपके पौधों पर। देखिए मैं ऑर्डिनरी तरीके से अपने देखिए कुछ यहाँ पर बैगन लगाए थे, ठीक है ना, और वो बैगन दोस्तों आपको यहाँ पर दिख भी नहीं रहे होंगे, छोटे-छोटे से बैगन अभी भी हैं और हालांकि ये दोस्तों चार से पाँच महीने के हो गए हैं। सेम दोस्तों मैंने सीड्स, सेम दोस्तों मैंने सेम डे पर सेम साइज़ की पौध लगाई थी। तो ये देखिए दोस्तों ये कितने बड़े हो गए हैं, ये देखिए इनका साइज़ बड़ा हो गया है, इन सब में फ्लावरिंग भी आने लगी है, फ्रूटिंग भी आने लगी है, ठीक है ना। तो ऐसी दोस्तों फीडिंग जो है आपको समझनी पड़ेगी कि आपके यहाँ की सॉइल में कौन सी चीज़ की कमी है और कौन सी चीज़ की कमी नहीं है। तो उस हिसाब से आप अपने पौधों, खेत को पहले तैयार कीजिए, अपने प्लॉट को, अपनी मिट्टी को तैयार कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों आप फसल लीजिए। तो अगर आपको देखिए मैं आगे दिखाता हूँ कुछ, तो ये देखिए खूबसूरत खूबसूरत से गजनिया, ये देखिए खूबसूरत खूबसूरत से गजनिया, ये देखिए ये गजनिया है, ये गजनिया है, ये गजनिया है, मैरीगोल्ड्स हैं, कैलेंडुला हैं और यहाँ पर पेटूनिया है। तो दोस्तों बहुत सारे फ्लावर्स लगे हुए हैं, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये मैरीगोल्ड्स, कैलेंडुला, कैलेंडुला और मैरीगोल्ड्स तो बहुत है। ये हैबिस्कस, एक ये हैबिस्कस लगा हुआ है, एक बीच में हैबिस्कस इसमें लगा है, साइड साइड में ऑरेंज वाला जो होता है वो क्या बोलते हैं उसे, टिथोनिया बोलते हैं, क्या बोलते हैं, वो लगा हुआ है। और ये देखिए डहलिया दोस्तों सारे सिंगल पेटल वाले ही हैं, मैं सैपलिंग्स लाया था तो सारे सिंगल पेटल वाले हैं। यहाँ पर कुछ अपराजिता लगी हुई हैं, एक गुलाब यहाँ पर लगा हुआ है, ये कटिंग वाला गुलाब है। यहाँ पर एक गुड़हल लगाया था, गुड़हल सूख गया है। यहाँ पर देखिए ये बड़ा साइज वाला गेंदा, और ये रही दोस्तों हमारी अमरूद फाइनली, ये देखिए ये फाइनली अमरूद है। इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों हमने गोबर खाद डाली थी, गोबर खाद के ऊपर से हमने बहुत सारा पत्ता डाल दिया था, तो वो कंपोस्ट नीचे तैयार हो गया था। तो हमने जो है लगभग इतना तीन चौथाई इसका लगभग हमने यूज कर लिया है और इतना भी थोड़ा सा बचा है, लगभग एक तसला बचा है। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारी ये लीफ कंपोस्ट तैयार हो रही है और इसमें दोस्तों तकरीबन ती, तीस लीटर के ड्रम में तकरीबन छः ड्रम छः मतलब टब जो है पत्ते पड़े हैं, ये पूरे कंप्रेस हो चुके हैं और ये लगभग लगभग दोस्तों हमारी कंपोस्ट तैयार हो चुकी है। ये ड्राई है, ड्राई होने की वजह से ऐसा है, बाकी ये पूरा कंपोस्ट बन चुका है। तो आप भी दोस्तों ऐसे ही तैयार कर सकते हो। हमने बहुत सारे वेजिटेबल के सीड्स भी अभी लगाए हैं, आपको किसी वीडियोज़ में दिखाऊंगा फिर। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे आपके साथ एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, टाटा, बाय बाय।